पंचकुला में कांग्रेस manifesto को लेकर एक बैठक की गई, जहां haryana कांग्रेस प्रभारी दीपक बाबरिया, manifesto कमेटी की चेयरपर्सन Geeta Bhukkal ने शिरकत कर नागरिकों को संबोधित किया। तो आइए आपको सुनाते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा।
haryana में कांग्रेस 2024 के विधानसभा के चुनाव की तैयारी में पूरी तरह से उतर गई है और कांग्रेस ने इसके लिए एक manifesto कमेटी जो है वो haryana में गठित की है। मेरे साथ haryana में कांग्रेस ने जो manifesto कमेटी गठित की है उसकी चेयरपर्सन और पूर्व कैबिनेट मंत्री कांग्रेस की वरिष्ठ नेता Geeta Bhukkal मौजूद हैं। मैम, आप कमेटी जो गठित की गई है उसकी चेयरपर्सन आप बने हैं, किस तरीके से manifesto कमेटी काम करेगी और क्या आपका जो है वो इसमें किस तरीके का लक्ष्य रहने वाला है?
देखिए, जब से haryana manifesto कमेटी का गठन हुआ है तब से लेकर आज तक हमारी लगातार बहुत सारी मीटिंग्स चल रही हैं। हमने करीबन सतारह के करीब सब कमेटीज़ कॉन्स्टिट्यूट की हुई हैं, जिसमें आठ से लेकर दस तक मिनिमम जो है मेंबर्स हैं। वो लोग सभी जिलों में जा रहे हैं, अलग-अलग विषय हैं, चाहे वो यूथ अफेयर्स से रिलेटेड है, अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है, फार्मर्स से रिलेटेड है, हमारा व्यापारियों से है, कर्मचारियों से है, आज जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनसे हैं, शिक्षा के लिए अलग कमेटी है, मेडिकल एजुकेशन के लिए अलग कमेटी है, एनिमल हस्बेंड्री के लिए हमने अलग आ, करी है, आ, पिछड़ा वर्ग के लिए अलग की है, उसमें ए और बी में भी पूरी तरह से काम कर रहे हैं हम, शेड्यूल कास्ट के लिए है, माइनॉरिटीज़ के लिए है, सभी के लिए हमारा एक व्यापारियों के लिए है, कर्मचारियों, इस तरह से बहुत सारी ऐसी कमेटीज़ हैं जो हमने एनवायरनमेंट को लेकर है, कमेटीज़ का कॉन्स्टिट्यूट किया है हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन पे। सभी सब कमेटीज़ जो हैं हमारी लगातार जिलों में जाकर अपना कार्य कर रही हैं और वो लगातार हमें वहाँ का फीडबैक भी दे रहे हैं। हमारा manifesto जो है वो बेस्ड रहेगा जो हमारा ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी ने अपना घोषणा पत्र, एक न्याय पत्र जारी किया था। इसमें हमारे आदरणीय नेता आदरणीय राहुल गांधी जी ने जो भारत जोड़ो यात्रा की, फिर उसके बाद भारत जोड़ो जो न्याय यात्रा की, तो हमारे एआईसीसी के प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने, आदरणीय राहुल गांधी जी ने जिस तरह से पूरे देश भर में सभी जो स्टेक होल्डर्स थे उनसे संवाद करके अपना एक manifesto देने का जो उन्होंने काम किया था, घोषणा पत्र देने का काम किया था, जिसमें युवाओं को न्याय, महिलाओं को न्याय, किसानों को न्याय, इस तरह से जो पांच गारंटीज दी गई थी, तो उसी आधार, उसको आधार लेते हुए आ, हम लोग जो है अपना घोषणा पत्र बना रहे हैं।
मैम, जो इस बार जो है वो घोषणा पत्र जो कांग्रेस haryana में बनाने जा रही है, आपने कहा कि न्याय पत्र को आधार मानकर उसको ध्यान में रखकर ही आप तमाम जो चीजें हैं उसमें शामिल करेंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने 2014 में घोषणा पत्र दिया, 2019 में उनका संकल्प पत्र कह लीजिए वो उनका रहा, उसके बाद गठबंधन हुआ, चुनाव में बहुमत नहीं मिलने के चलते जेजेपी बीजेपी ने कॉमन मिनिमम कार्यक्रम के नाम पे साढ़े चार साल सरकार चलाई। तो आपको लगता है कि इससे पहले जो जिसके साथ आपका मुकाबला है, सत्ता पक्ष जो इस वक्त मौके पे है, आप आ, उनके घोषणा पत्र की क्या खामियां रही उनको भी ध्यान में रख रहे हैं आपके अपने घोषणा पत्र में?
देखिए, हम ज़रूर चाहेंगे कि 10 साल तक जो गवर्नेंस रही है, पहले बीजेपी की फिर जेजेपी से अलायंस की, इन्होंने कहा था कि हम बीजेपी और जेजेपी एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तैयार करेंगे, क्योंकि बीजेपी ने और जेजेपी ने एक दूसरे के खिलाफ वोट मांगे थे। उसके बाद बीजेपी का गठबंधन टूट गया जेजेपी से, लेकिन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे कोई भी इस पर चर्चा नहीं हुई। एक तो हम ये चाहेंगे कि बीजेपी एक श्वेत पत्र जारी करे कि जो उनका घोषणा पत्र था वो केवल जुमला पत्र नहीं, बल्कि उसमें से उन्होंने क्या-क्या चीज़ें पूरी करने का काम किया है। हमारा जो घोषणा पत्र, चाहे वो 2005 का था, चाहे 2009 का था, चाहे 14 का था, फिर 19 का था, हमने कभी भी जो घोषणा पत्र बनाया और उसके बाद हमारी सरकार आने के बाद घोषणा पत्र से ज़्यादा बढ़कर हमने कार्य करने का काम किया है। अब भी जो हमारा घोषणा पत्र होगा, इसमें हमारा प्रयास रहेगा कि आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के राज में, congress party के राज में बहुत सारी योजनाएं, परियोजनाएं हम लोग लेकर आए, बहुत सारे हमने काम ऐसे किए जो घोषणा पत्र का हिस्सा भी नहीं थे और इस बीजेपी की सरकार ने आने के बाद उनको खत्म करने का काम किया है। वो भी हमारे घोषणा पत्र का एक हिस्सा रहेगा। और साथ ही साथ में हम समझते हैं ये एक, जिस प्रकार से हमारे जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज, आपने देखा होगा कि उनका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है इस बात को लेकर कि जिस प्रकार से राहुल गांधी जी ने विभिन्न जगह पर जाकर सभी से संवाद करके घोषणा पत्र बनाया, उसी पैटर्न पर हमारा भी यही प्रयास है कि हम haryana में इस तरह का घोषणा पत्र बनाने का काम करें।
मैम, घोषणा पत्र को लेकर आप काम कर रहे हैं, आपने जो है वो कमेटियां गठित की है, लेकिन बीजेपी की एक बड़ी जो वो बैठक हुई है, उनकी विस्तारित जो कार्यकारिणी उसके साथ देश के गृह मंत्री अमित शाह ने चर्चा की है। उन्होंने एक बड़ी घोषणा की है, उन्होंने कहा है कि हमारा चेहरा साफ है, नायब सिंह सैनी ही हमारा नेतृत्व करेंगे, 2024 का चुनाव उनके नेतृत्व में लड़ेंगे। आपको क्या लगता है कि congress party के हाईकमान को, कांग्रेस के नेतृत्व को इस पर कोई फैसला लेकर चुनाव मैदान में जाना चाहिए या फिर आपकी पार्टी की जो परंपरा है उसी पर चुनाव मैदान में रहना चाहिए?
हाँ, देखिए, ऐसा आपको पता है कि ठीक है, बीजेपी ने कहा है, congress party में हमारा फैसला जो है हाईकमांड लेता है, साथ ही साथ में विधायक लेते हैं। आप सबको पता है कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने मुख्यमंत्री के तौर पर एक बहुत ही बड़ा नाम और बड़ा चेहरा है। लोग उम्मीद करते हैं कि जो बहुत सारी चीज़ें उनके राज में इस समय हुई, फैसला मुख्यमंत्री का ठीक है हाईकमांड ही लेगा, आ, लेकिन विधायकों की बात पर भी पूरी तरह से मोहर इसमें लगाई जाएगी। और उम्मीद करते हैं हम लोग जो है सभी लोग मजबूती के साथ जिस प्रकार से हमने लोकसभा का चुनाव लड़ा, सैंतालीस पॉइंट छह परसेंट वोट जो है congress party को पूरे देश भर में हाईएस्ट मिला है। आने वाले समय में हम उम्मीद कर रहे हैं यहाँ पर congress party की सरकार बनेगी।
अंतिम सवाल है मैम, आपने चुनाव जब लोकसभा का प्रचार जब था तो पूरे देश भर में कांग्रेस और इंडिया गठबंधन ने कहा कि संविधान बचाने की लड़ाई है और संविधान को बचाना है। बीजेपी के नेता कहते हैं कि गुमराह किया, भ्रामक प्रचार किया और इसलिए ये नतीजा जो है वो उसको प्रभावित कर पाए। इस बार हम विधानसभा के चुनाव में इस प्रचार को नहीं चलने देंगे, एक्सपोज करेंगे। तो कांग्रेस ने संविधान बचाने की जो बात की थी उसको लेकर कोई संविधान सम्मान यात्रा या किस तरह की कोई कार्यक्रम की कोई रूपरेखा बन रही है ताकि आप जो जिस बात को आप कह रहे थे उसको आप चुनाव तक जो लगातार लोगों के बीच में रख सकें?
देखिए, जो एनडीए गठबंधन की सरकार पहले चलती रही, उन्होंने लोकतंत्र और संविधान की धज्जियों को उड़ाने का काम किया। एक सौ चौवन से ज्यादा सांसद बाहर नेम करके निकाल दिए और बिना चर्चा के बहुत सारे इंपॉर्टेंट बिल जो हैं इन्होंने पास करने का काम किया। तो लगातार लोकतंत्र का इस तरह से गला घोंटने का काम बीजेपी की सरकार करती रही। यही बहुत बड़ा मुद्दा था जिसको लेकर राहुल गांधी जी को यात्रा करनी पड़ी। तो इसी लोकतंत्र और संविधान को बचाने के लिए, और आज भी हम ये कह रहे हैं लोकतंत्र और संविधान पूरी तरह से खतरे में था, है। अब क्योंकि इंडिया गठबंधन की हम बहुत मजबूत विपक्ष के रूप में उभरे हैं, इंडिया गठबंधन का इतना दबाव रहेगा कि कम से कम हम इस संविधान को तो नहीं बदलने देंगे। और केवल ये कांग्रेस क्या है, इंडिया गठबंधन क्या कह रहे हैं, आपने बीजेपी के बहुत सारे नेताओं को चुनाव प्रचार के समय सुना होगा कि 400 पार का आंकड़ा हमें इसलिए चाहिए कि ताकि हम संविधान को बदल पाएं। वो तो उनके नेताओं के बयान है, इसमें नकारने की क्या बात है, सभी को मालूम है। तो हम ये चाहते हैं संविधान के तहत, संविधान में केवल ये नहीं कि गरीब, दलित या वंचित परिवार, संविधान के तहत ही देश की गवर्नेंस चलती है, संविधान की शपथ लेके ही जो गवर्नेंस चलती है। और मैं इसमें ये जरूर कहना चाहूंगी कि जो हमारे सांसद भाई, जिस समय आपने देखा होगा संसद में जो एक मुद्दा उठा, सांसद भाई दीपेंद्र हुड्डा जी ने केवल कहा कि जय संविधान बोलने में क्या आपत्ति है। अगर हम जय संविधान बोल रहे हैं, हम तो संविधान की कसम जब खा रहे हैं, आप कह रहे हैं, तो जय संविधान पे आपत्ति करना इस तरह से जो स्पीकर महोदय ने कहा और लताड़ लगाने का काम किया, मैं समझती हूँ इस तरह से नहीं करना चाहिए। संविधान की शपथ उनको भी लेनी चाहिए और संविधान के अनुरूप कार्य भी करने चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया मैम। हमारे साथ पूर्व कैबिनेट मंत्री और haryana congress की manifesto कमेटी की चेयरपर्सन गीता भुक्कल थी, जिन्होंने तमाम मुद्दों पर बातचीत की है। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह, janta tv, चंडीगढ़।